फिराडे का second law ये कहता है first law तो ये कहता था कि बस वो ये बताता है first law कि current पैदा होगा या नहीं होगा EMF generate होगी या नहीं होगी second law बताता है कितनी generate होगी उसकी value क्या होगी? 2V होगी, 4V होगी, 6V होगी, कोई value भी तो होगी तो वो value बताने के लिए Faraday का second law है तो second law कहता है जो EMF पैदा होगी इस chapter में जो EMF पैदा होती है उसको induced EMF ओलते है तो इस chapter में EMF words अकेला बिल्कुल गलत है EMF battery के लिए यूज़ करते है हम छोटे E से represent क्या करेंगे induced EMF तो जो induced EMF पैदा होगी Faraday कहता है कि वो जो induced EMF है वो rate of change of flux के directly proportional है तो किसने मुझा है इसका मतलब क्या है समझाओ मतलब ये कि जैसे suppose करो इस loop में flux की value यहाँ पर 100 थी तुमने क्या कर दी? 0 कर दी तो एक बच्चा कहता है फिर d5 कितना है मैंने का देख 100 में से 0 गया 100 तो तुमने flux कितना change किया? 100 माइनस 0, 100 Good out तो वो कहता है कि ठीक है फिर इसका मतलब मैं समझ गया कि EMF कुछ पैदा होगी मैंने का बिल्कुल होगी फिर वो कहता है कि एक और lab में गया था उसमें flux 1000 था 1000 और 1000 जीरो हो गया तो फिर मैंने का d5 यानि कि कितना हो गया 1000 माइनस 0 तो जादा EMF पैता होगी मैंने का बिल्कुल ठीक क्योंकि नियुमिनेटर जाद है तो EMF जादा पैता होगी तो उसमें का कि क्या यह हमेशा यह हमेशा true नहीं है तो जादा कैसे मैंने का देख 100 वाले case में 100 से 0 हुआ अफ d5 d5 की value 100 से 0 हुई मैं लिक देता हूँ यहाँ पर case number 1 case number 2 यह देखो case number 1 है और यह case number 2 है मैंने case number 1 में d5 को क्या लिया 100-0 और case number 2 में मैंने d5 को क्या लिया 1000-0 तो rule to mac तो यही कह रहा है numerator बढ़ा है इस case में तो यह में जादा पैदा होगी ना फिराड़ने का आता जुरूर ही नहीं है समय denominator में क्या आ रहा है time तो किसी ने 100 से 0 करने में 0.1 second लगाया यह देखो यह देखो आदा घंटा हो गया लेके बैठे हुए 1000 से 0 कर पाया आदे घंटे का मतलब है 30 मिनट्स लो 800 सेकिंड लगा दिये उसने ति 9 मिनिट इतना बड़ा कर बैठा जो एमें बढ़नी चाहिए थी उल्टब वो एमें घट गई तो इसका मतलब समझ में आ रही है तो इसलिए उसने का rate of change of flux कौन जल्दी-जल्दी flux change करेगा और ज्यादा flux change करेगा तो step समझ में आया यहां तक तो इसलिए time भी matter करता है और d5 matter करता ही करता है तो इसलिए dam के अंदर जब magnets घंगाई जाती है जो coil घंगाई जाती है तुम्हे क्या लगता है coil क्या बहुत पूरे बतलब की पूरे dam जितनी बड़ी है बिल्कुल भी चाहिए ही नहीं coil छोटी यूज कर लो magnet बड़ी मत यूज करो magnetic field कितनी बड़ा कर लोगे पानी जोर के गेर लो dam का पानी जबर्दस तरीके से गिरता है जिससे termine बहुत तेज भूमती है coil खतरनल तरीके से घूमना चुरू करती है तो rate of change of flux में time बहुत छोट है बहुत तेज भूम रही है इसलिए जाए flux जादा नहीं चेंज हो रहा time बहुत कम करके जादा जल्दी generate होती है और हमारे घरों में जो बिजली पैदा होती है वो dam से ऐसे आती है coil घुमी जा रही है dam पे बिजली पैदा किए जा रही है हमारे गणतों का आई जा रही है तो डैम के अंदर बिजली पैदा होती है department store भी करके रखता है और फिर बाद में release भी करता है तो एक बार तो बिजली पैदा कर लेते हैं और इसको store भी कर लेते है तो point समझ में आ रहा है यहाँ तक कि कैसे पैदा हो रही है बिजली इसमें और हमारे घरों में जो current आ रहा है वो induced current है हमारे घरों में यह current अपने आप पैदा हुआ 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 current है यह battery या inverter से दोना आ रहे है यह तो पानी गेर के coil को गुमा गुमा के आ रहे है तो समझ में आ रहे है और voltage भी induced voltage आ रही है हमारे घरों में बैटरी की voltage नहीं है ठीक है यहां तक तो यह case clear है यहां एक constant लगेगा constant यहां पर 1 लगता है पर जब हम equal to लगाते हैं तो sign यहां negative लगाते है यह important है e is minus d5 by dt चाहो तो formula register में एंटर भी कर सकते हो e is minus d5 by dt का formula है minus sign के साथ numerical होते हैं पर यह minus sign करता क्या है तो यह oppose करता है induced EMF जो है वो rate of change of flux को oppose करती है rate of change of flux तो आप generate करेंगे turbine तो आप घुमाएंगे coil तो आप घुमाएंगे और जो EMF पैदा होगी वो आपके घुमाने को oppose करेगी यह statement बहुत बढ़ी है पूरा जो बचाओवा lecture है वो सिरफ minus sign की discussion है बस आप imagine कर सकते हो कितनी बड़ी बात है minus लगाना तो मतला मैं पूरा lecture खतम कर दूँँगा सिरफ यह समझाने में minus sign क्यों लगा तो इसको discuss अराम से करते हैं लेकिन इसका example दिया हुआ है कि अगर आप एक magnet को coil के पास लेके आ इमेफ या current पैदा होगी यह rule है राइट second law कहता है अगर आप बहुत तेजी से लेके आते हैं speed बहुत तेज है तो flux बहुत जल्दी change कर रहे हैं तो current ज्यादा पैदा होगा और अगर आप जल्दी से दूर लेके जा रहे हैं तो current बहुत ज्यादा पैदा होगी तो time taken बहु Magnetic flux linked with the coil changes at a faster rate EMF जो generate होगी वो greater होगी वो बड़ी होगी ठीक है तक